नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुणने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों कि विजार आपके पूरे दिन को खराब करने की ताकत रखता है कास मैंने ये काम ना किया होता कास मैंने वो गलती ना की होती कास मुझे वो समय कुछ समझा देता तो आज मैं पस्ता ना रहोता दिमाग के तित्रती कुछ ऐसी होती है कि वो हमेंसा भूत काल में ही बटक दा और उससे बुरी बात हमेशा पुराने और बुरी बातों को याद करता है। और वह सहतान है, हमारे लिए की बिचार, जिनका घर बन चुका है हमारा यतिमा, जिन लोगो भूद काल की चिंता नहीं होती, उन्हें भविस्य की चिंता सताती रहती है, आगे हमेज़ा बुरा ही होगा, ऐसी बाते मन में आती रहती है, और ये चीज़े आपके लिए बहुत भी नहीं चलेना, मेरे कहने का मतलब ये विल्कुल भी नहीं है, कि आप सोचना बन भगो, जिन्दगी में हर काम को सोच समझ करनी करना चाहिए, पिछली गलतियों से सीखना भी चाहिए, और आने वाले भविस्य की प्लानिंग भी करके रखनी चाहिए, लेकिन कभी इतना जादा न सोचना चाहिए, कि आप इसी काम को सुरू ही न करपाओ, इतनी जादा चिता भी नहीं करनी चाहिए, या आप चिता करते करते ही खत्म हो जाओ, पिछली गलतियों से सीखने की बजाए, उन गलतियों को याद करके रूटी रे जाओ, यह योग गलती है, जो आज और कोई कर दहा है, हम सब जानती है, तिर भी हम बस निगे की बिचारों में ही टूबे रेते हैं, निगे किती योखे बारे में ही सोचते रहते हैं, न जाने हम यह बात क्यू बुल जाती है, कि हमारे साथ पहले जो हुआ, वो अच्छे के लिए हुआ था, और अभी भले ही जो कुछ हमें बुरा लग रहा है, आगे चल कर पता चल जाएगा, कि वो भी अच्छे के लिए हुआ है, किसी ना के खोब कहा है, जिन्गी को अगर समझना है, तो पीछे मुर कर देखो, और जिन्गी को अगर जीना है, तो बर्टमान में चल कर देखो, हर नए सुरुआत आपको ड़लाती जरूर है, लगिन पर याद रगना, मुसिप्तों के बाद ही सफलता हाथ लगती है, जो लोग बरे सपने देखते हैं, जिनके लख्ष बड़े होते हैं, वो बरसितियों के फिक्रे नहीं करते हैं, नहीं डर कर बैठ चाते हैं, अगर आप भी अपने जीव में तो आज कोई हर बंद रहता है, लेकिन आपको जेल को तोरकर खुद को बाहर निकालना होगा, जो हो चुका है उसे आपको बदल नहीं सकते, जो होने वाला है हो आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आपके जो कर्म कर रही है, वो आपकी हाथ में है, इसलिए अपने किंती स नहीं को सोचने में पस्ताने में मत कवाओ, नहीं तो सोचती रह जाओगी और कोई और मौकी का पायदा उठा कर लिजाएगा, और पिर आप वापस से अफसोस करोगी कि कास, कास उस समय में वो काम कर लिया हुता, किसी नहीं क्या खूब कहा है, कि तास के पत्कों से ताज महल नहीं बनता, नभी को रोबने से समंदर नहीं बनता, लड़ना पड़ता है जिन्दगी से हर दे, बैखे-बैखे सोचकर कोई सिकंदा नहीं बनता, जो करना है वो खड़ हो, जरूरत से ज़्यादा मत सोचो, क्योंकि करने वाले कर जाते हैं, और सोचने वाले सोचते ही रह जाते हैं यादर के पालतू के विचार हमारे दिमाग के उपज होती है और यह हमारे दिमाग में तब आते हैं जब हम अकेले होती हैं जब हमें समझाने वाला कोई नहीं होता कि हमें जादा नहीं सोचना है लेकिन इसलिए अब समय आगया है आप खुद को समझाना होगा खु कुछ ना भी मिला तो क्या तजर्बातों नया होगा निडर बनो बेखौब बनो हिम्मत से चलो सफलता तुमें ही मिलेगी वीडियो कहते हैं इतना कहना चाओगा ज्यादा सोचने कोई बीमारी नहीं यह कोई खराब आप भी नहीं याद रिखे जब ददक सोचेंगे नहीं त जाएगा अगर वीडियो में कहिए बातों सब सह्मेंथ हैं तो उसको सियर जलूर करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा और कॉमेंट बॉक्स में अमनमस्ति वैली को और हमारे चैनल को सुस्क्राइब करिएगा धन्यमाद दोस्तों